हेलो फ्रेंड्स मेरा नाम मोहित है और मैं शाह फैमिली से ब्लॉंग करता हूँ मैं कुछ अपनी लाइफ स्टोरी जीवन के आप लोग के साथ शेयर करना चाहूँगा ताकि आप लोग को कुछ facts पता चले जो नशे से पीडित हैं या नशे से बहार निकलना चाहते हैं जो परिशान है जिसकी family disturb हो चुकी है तो मैं कुछ related अपने उसमें ही आप लोग को बताना चाहूँगा कि किस तरीके से मेरी family भी disturb होगी थी मेरे वज़े से अपनी life story में आपको थोड़ी बहुत शेयर कर रहा हूँ short form में आप लोग सुनिये जराज से मैं friends मैं देरादून का रहने वाला हूँ और मसूरी जॉर्च का मैं शा फैमली से बिलॉंग करता हूँ मेरी family ने मेरे बच्चों ने सारा कुछ पहले में एक नशेय में ही रहता था पहले इससे पहले मेरी family ने इन लोगों ने ये एक चीज देखा है कि जीवन में अपना कितना मैंने उन्हें दुख दिया कितना उन्हें वो करा मैंने परिशान करा पहले अपनी लाइफ में अपने mother, father, parents वगरे को जितना भी है तो आज मुझे इन चीजों का realize होता है यार दोस्तों मैं देखता हूँ यार मैं कितना गलत था पहले यार जब मैं नशे करता था और नशे के दोरान क्या क्या मेरे साथ गुजरा है लाइफ में बहुत कुछ यार बहुत कुछ छूड़ गया यार लाइफ में लेकिन अब इस्तिरता आई है जीवन में फिर से दुबारा से जब मैं नशा छोड़ पाया हूँ और नशा किस प्रकार से मैं छोड़ पाया है मैं आपको यही चीज बताना चाहूँगा नशा मैं जो आज छोड़ पाया हूँ यह नशा मुक्ति केंद्रों की मदद द्वारा ही छोड़ पाया हूँ मैं इसके लिए मैंने टॉक्टरी मैडिकली सारा कुछ मैंने अपने उपर करवा करके देखा मेरे उपर कोई फरक इंचीजों का नहीं पड़ा था जब मैं रिह फिछारों मैं इतनी हैल्प करी कि मैं उन लोग का धन्यवाद करते करते कभी अपने दिल से पूर के पूरे पूरा उन लोगत शुक्र गुजार करता हूं सारे चाहि संपमुक्ति केंद्रों वा लोगा कि ओन्होंने मेरे जीवन को बदला है ऑर मेरे लिए तो भगवान हो यार वो लोग आज इसलिए बोलतों में होने क्योंकि उन्हेन ने मेरे जीवन में जो चीज मैंने सोची नहीं थी उन्होंने मेरे को दुबार से उस लेविल में स्टेंड वहा हूँ दुबार से नशा छोड़ने के बाद आज लेकिन यार काफी लोगों मुझ से मेंने सुना या नशामुक्ति के इंदर ऐसे होते हैं, वैसे होते हैं, यह है, वो है, हमारे उत्तरखंड के अंदर बहुत सारे नशामुक्ति के इंदर हैं, लेकिन नशामुक्ति के इंदर सारे लोग अच्छे चला रहे हैं, कोई दिक्कत परिशानी नहीं है, सासन प्रसासन वगेरे को इन में जो involvement ले रहे ये लोग, मेरा main message यह है कि इन लोग को बोलना चीए, कि इनको ज़्यादा involvement इसमें नहीं देना चीए, क्योंकि उनको पता तो है नहीं कुछ, क्या होता है, क्या नहीं होता है, नशामुक्ति केंद्रों के बारे में अफवायां फिला देते हैं, कुछ गलत शलत बोलते रहते हैं उन लोग के बारे में, वो तो बिचारे अपना काम कर रहे हैं, एक NGOS चला रहे हैं, गौवर्मेंट के पास तो हमने देखा नहीं गौवर्मेंट के जो इलाज में जाता है बन्दा, मैं तो यहां तक देखा हॉस्पिटिलों में बिचारे निच्चे पड़े वे, बैट से निच्चे पड़े वे, किस बात के लिए पड़े हो भई तुम लोग, यह समझाओ जरा, कल के दिन जब तुमारे घर में भी कोई बच्चा या तुमारे परिवार के कोई फैमिली का ऐसे निकल जाएगा, उस दिन तुम लोग को रिलाइज होगा इंची जोगा, यह मुझे बता हो आज तुम लोग, तो तुम लोग उन लोग को जब अच्छे कारे हैं, वो लोग कर रहे हैं अपने जीवन में, तो उनको और अप्रिशेट आप लोग को करना चीएगी, यार खीक है, तुमारी हेल्प गॉर्मेंट भी करीगी, तुम्हें गॉर्मेंट के द्वारा भी हेल्प मिलनी चीए और, ठीक है, ऐसा तो कुछ है नहीं, बट लोग अपने बल्बूते में चला रहे हैं, उन्हें कम से कम कुछ परिशानियां तो मत दो, क्रेट तुम लोग हर प्रावलम्स उन ले उगले क्रेट करते हो, क्या है यार, ये मतलब क्या है आखिर कार, चार अधिकारी तुमारे वहां से मेडिकल वालों से आजेंगे, चार अधिकारी तुमारे दूसरे उस से आजेंगे, संस्ता हों से पता नहीं, यह साला बिचारों को परिशान करके रखा वन लोग को, एक अच्छा काम कर रहे हैं, आप देखो, अगर नशामुक्ति के इंदर ना हो, गवर्मेंट के पास इतनी फैसिलेटी है कि नशामुक्ति के इंदर कहीं वो खोल दे, सरकारी अस्पतालों के हालत भी देख रहे हैं कै कई बच्चे इसमें ठीक हो कर रहे हैं, जो क्रिमिनल थे वो बिल्कुल सही उप्चार में चले आज, उनके कम से कम माथा में कोई लेविल तो नहीं लगा, कि यार उन्हेंने कुछ क्रिमिनल एक्टिविटीज कर दी, कोई जेल गए या पागल खाने गए या कुछ ऐसा उन लोग के डंडा मत कीजिए, जहां तक मैं आपके लोग के आगे हाँ जोडता हो यह, कि अगर आप लोग इनके ज्यादा डंडा करोगे, तो अच्छी बात नहीं होगी, एक दिन ऐसा होगा मिल करके, पूरे के पूरे सरकार में, जितने भी हमारे उत्राखंड के लोग हैं, स आप लोग उन लोग को कॉर्परेट करो ना, यार, क्या साल है बेकार में, अना आप शनाप कार्ये करा करके, यह नौम्स, यह कंडिशन्स, वो अलाना फलान, दिमकाना, वो जो बिचारे आराम से काम कर रहें, उनको काम भी नहीं करने दे रहें, फिर तुम बोलते हो, बेर भूमी ने भूमी बेज दी यहां पर, उन लोग के बिचारे परिवार के कुछ के पैसे खतम हो गए, कुछ के भी वैसे चल रहा है, कुछ के बच्चे नशीडी निकल के, वो जहते से परिशान हो रहें का भी, तो कहीं न कहीं तो इलाज के लिए जाएंगी भाया वो, या कुम बता दो मुझे कोई डोक्टर का नाम ऐसा बता दो कि जो डोक्टर आप लोग को अल्कॉलिक आदमी को ठीक कर सेगे, या कोई दवाई ऐसा नाम में बता दो, आप लोग अगर हो इतने इंटेलिजेंट बंदे, तो यह बताईए कि इसके लिए कोई दवाई बनी तो एक लाग रुपई नाम के दूँगा, अपनी तरफ से, उस अधिकारी को, ठीक है जी, और सच बोल रहा हो यह, मेरा नमबर निच्चे प्रिश्क्रिशन में अपने नमबर भी दूँगा, मुझे कॉंटेक्ट आप कर ले ना, मैं जॉर्ज में रहता हूं, मैं सुरी जॉर् I am always available, तो आप देखो यह चीजे, और मैं खाली यह आप लोग को message दूँगा, कि आप लोग इन लोग के पिछे ज्यादा मत, पिछे पड़ो, इन लोग को काम करने दो, इतना अच्छा वो लोग काम कर रहे हैं, उन बिचारों के पिछे डिंडा मत करो, मैं भी आ करके ठीक ह यहां पर दिमरी के यहां करके ठीक हुआ हूँ, एक लास्ट रियाप करके देरादुन के इंदर, वहां करके मैं ठीक हुआ हूँ, ठीक है, मैं और बाकी संस्ता वालों को औरों को भी जानता हूँ, वहां मैं देखता हूँ, हर मीटिंग में जाता हूँ, मैं वहां देखता बाइ बाइ